पुलिस के हथे लेकिन जिस दिन चड़ेगा उस दिन उसका हश्र क्या हो सकता है शायद वो उसकी कलपना भी नहीं कर सकता पंजाब पुलिस अमरितपाल सिंग को दिन रात तलाश रही है अब तक उसके 112 सहयोगियों को हिरासत में ले चुकी है उससे पकड़ने के लिए दिन रात छापे मारी चल रही है लेकिन ये जो कारवाई पंजाब में अमरितपाल सिंग को ठूणने के लिए की जा रही है इस कारवाई के विरोध की गुंच विदेश तक सुनाई दे रही है जी पुलिसिया कारवाई के विरोध में ब्रिचेन के लंदन स्थित भारती उच्चायोग में खालिस्तान, समर्थ को और अलगावादियों ने भारती जंडे को ठा दिया और खालिस्तानी जंडा लहरा दिया अलंकि बाद में फिर उससे भी बड़ा तेरंगा लगा दिया गया है लेकिन भारत ने इसे अपने मान सम्मान से जोड दिया है बस अब इससे ज्यादा अपमान भारत बरदाश्ट नहीं करेगा ब्रिचेन का जो भारत का विरोध करने वालों पर धुलमुल रवया है ना भारत उसका जवाब मांग रहा है ब्रिचेन की सरकार पर अब भारत आग बबुला है रवयार को भारत में ब्रिचेन की तरफ से कारवाई की रफतार यहां नहीं रुकेगी और देश में रियाक्शन को लेकर उचिस्तर पर मन्थन जारी है अब इतना जो तैय है पुकि ब्रिचेन की तरफ से भारी नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि अब विचार किया जा रहा है कि कैसे ब्रिचिश सरकार को भारती सुरक्षा के मामले में ज्यादा जिम्मेदार और जवाब देह बनाया जा सके सुत्रों के मताबिक ब्रिचेन में रवेवार को तुरंगे के हुए अपमान पर मोदी सरकार साफ तोर पर समझा देने वाली है कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो भारत के साथ रिष्टे सही नहीं रह पाएंगे और इसके आच दोनों देशों के व्यापारिक रिष्टों पर भी देखने को मिलेगी निश्यत रूप से ब्रिचेन को भारत का बाज़ार खोकर बड़ी कीमत चुकानी होगी ये ब्रिचेन के लिए भी जरूरी है क्योंकि अगर ब्रिचेन अभी भी ऐसे मामलों पर धुलमुल रवया ही रखता रहा तो भारत कहां तक सहन कर पाएगा वो कही पर भी अपने देश का अपमान सहन करने के लिए तयार नहीं हो सकता रविवार को चायो के बाहर हुए प्रदर्शन का मुख्य सूतरुधार अपतार सिंग खाड़ा को माना जा रहा है खास बात ये है कि अपतार का पिता कुलवन सिंग खुकराना खालिस्तानी लिबरेशन फोर्स का अतंकी था जो गुर्मीत सिंग बुखावाला के जरीए फंड पहुचाता था इस पर भी जब ब्रिटेन सरकार धिलाई बढ़ते हुए है तो फिर अब भारत को सक्ती करनी ही पड़ेगी ये इसलिए भी अब जरूरी हो गया है क्योंकि ये पहला मौका नहीं है जब ऐसा कुछ भारत के खिलाफ ब्रिटेन में हो रहा है और इस पर ब्रिटेन सरकार चुप्पी साधे बैठी है बलकि इससे पहले भी साल 2019 में भारतिय उच्चायों के बाहर हुई एंटी सी ए और कश्मीर विरोध प्रदर्शन का मुद्दा केंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार उठा चुकी है लेकिन फिर भी अक्सर मोधी सरकार के खिलाफ यहां नाराजगी बढ़ती ही देखी गई है भारत और भारत की सरकार का अपमान करते लोगों को देखा गया है ब्रिटेन में भारत की खिलाफ ऐसा कुछ होना यकीनन सुरक्षा से जड़ा है ब्रिचेन में भारती दूताबास और स्टाफ को परियाप सुरक्षा नहीं दी गई है जबकि अक्सर हालात कुछ ऐसे ही बने रहते हैं यहाल ब्रिचेन की सरकार का तब है जब रविवार को होई प्रदर्शन के बारे में पहले से जानकारी दी गई थी ब्रिचेन सरकार को चेताया था भारत की नरेंद्र मोदी सरकार की तरफ से MI5 समेट कई जगहों पर पहले ही रविवार को होने वाले प्रदर्शन के बारे में जानकारी दे दी गई थी साथ ही इसके अगवाई कर रहे नेता के बारे में भी बता दिया गया था लेकिन ब्रिचेन सरकार का रुख देख कर लग रहा है जैसे सिख अलगावादियों को लेकर ब्रिचेन की मौझूदा सियासी विवस्था साहनुभूती रख रही है और भारती सुरक्षा को लेकर की जान पर बनाएगी रववार की तरहा तब ही तो इस बार भारत ने काफी सक्त रुख अक्तियार कर लिया है सुरक्षा को लेकर ब्रिचिश सिस्टम की ऐसी उदाद सिंता को इस बार काफी गंभीरता से लिया गया है वैसे ब्रिचेन पर मोधी सरकार के इस सक्त आक्शन पर ब्रिटेन में हुए हिंदुस्तान के तरंगे के अप्रमान पर फिर मोधी सरकार के ब्रिटेन सरकार को लगाई गई क्लास पर आपका क्या कुछ कहना है अपनी राहों में कमेंट कर जरूर बताएं